बवासीर बहुत ही परेशान करने वाली बीमारी है। लोग इससे बहुत डिस्टर्ब हो जाते हैं, रूटीन लाइफ जीने में भी इससे तकलीफ होती है। और जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं या डॉक्टर जब आपको चेक करते हैं, एग्जामिन करते हैं, तो उनके प्रिस्क्रिप्शन पे वो लिख के देते हैं कि ग्रेड टू, ग्रेड थ्री हिमोरॉइड्स है, पाइल्स है। क्या होते हैं बवासीर में ग्रेड? आपको कौन से ग्रेड के हिमोरॉइड्स है? क्या फर्स्ट ग्रेड है, सेकंड ग्रेड है, थर्ड ग्रेड है, फोर्थ ग्रेड है? क्या इसका इलाज करना चाहिए? यही इस वीडियो में आज जानने वाले हैं। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको पाइल्स की समस्या है, अगर आपको कब्जियत की समस्या है, तो मेरे चैनल पर काफ़ी वीडियोस मैंने इसी से रिलेटेड डिटेल में डिस्क्रिप्शन आपको दिया है। हर बीमारी का कारण, लक्षण और इलाज मैंने बताया है। काफ़ी वीडियोस में मैंने घरेलू उपाय भी बताए हैं जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं पाइल्स होता क्या है। देखिए, आपके लैट्रिन की जो जगह होती है उसके अंदर कुछ ब्लड वेसल्स होती है। इस तरह की ब्लड वेसल्स यानी खून की नसें अंदर की साइड में होती है। अब इस पे जब प्रेशर आता है तो क्या होगा, ये खून के नसें बाहर की तरफ निकल के आएगी। इसे हम कहते हैं पाइल्स। इसी को हम बवासीर या हिमोरॉइड्स भी कहते हैं। आपको जो पाइल्स की समस्या है वो कौन से ग्रेड की है, आइए ज़रा समझते हैं। देखिए, फर्स्ट ग्रेड पाइल्स जो होता है इसमें क्या होता है, आपकी जो गुदा नलिका है, जो एनस का पार्ट है, उसकी अंदरूनी परत पर हल्की सी सूजन हो जाती है, स्वेलिंग आ जाती है। इसमें ज़्यादा दर्द नहीं होता और ये आपको दिखाई भी नहीं पड़ता है। अंदर की साइड में सूजन आ जाती है। सो बहुत बार आपने देखा होगा आपको लेटरिन करने में दिक्कत होती है, दर्द होता है, लेकिन बाहर से कुछ दिखता नहीं है। इसे हम कहते हैं ग्रेड वन हिमोरॉइड्स। दूसरा होता है ग्रेड टू हिमोरॉइड्स। इसमें क्या होगा, इसमें सूजन का प्रमाण थोड़ा और रहता है, अधिक मात्रा में सूजन होती है और आप जब मल त्याग करने की कोशिश करते हैं उस वक्त खून के साथ साथ मस्सा भी बाहर निकल के आ जाता है। लेकिन जैसे ही आपने मल त्याग कर दिया उसके बाद ये मस्सा अपने आप अंदर की साइड में चले जाता है। इसमें भी दर्द होता है लेकिन बहुत ज़्यादा सीवियर नहीं होता है, हल्का सा दर्द इसमें रहता है। अब समझते हैं तीसरा प्रकार जिसे हम कहते हैं ग्रेड थ्री हिमोरॉइड्स। इसमें क्या होगा, मस्से के साथ साथ खून भी आता है, लेकिन जो मस्सा बाहर आ गया वो अपने आप अंदर नहीं जाता। आप अगर उंगली से उसे अंदर ढकेलने की कोशिश करते हैं तो वो अंदर चले जाता है। अब समझते हैं ग्रेड फोर के बारे में। इसमें क्या होगा, इसमें दर्द बहुत ज़्यादा रहेगा, बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी, खून की मात्रा जो है वो भी ज़्यादा रहेगी, कभी-कभी पिचकारी के जैसा ब्लड भी इसमें से निकल जाता है और जो मस्सा है वो बाहर आके लटक जाता है। और ये मस्से की खासियत ये होती है कि आप इसे उंगली से अंदर ढकेलने की कोशिश करें, लोटने की कोशिश करें, फिर भी ये अंदर की साइड में नहीं जाता है। अब ये चारों प्रकारों में जो आपको सिम्टम्स दिखेंगे, जो आपको तकलीफ हो सकती है, उसके बारे में समझते हैं।
इसमें क्या होगा, ग्रेड वन से लेके ग्रेड फोर तक, ग्रेड वन जो है उसमें तकलीफ कम रहेगी, ग्रेड फोर में बहुत ज़्यादा तकलीफ रहेगी। सबसे पहला लक्षण इसमें रहेगा ब्लीडिंग, खून निकल सकता है। जैसे मैंने पहले ही बताया, अगर ग्रेड थ्री और ग्रेड फोर है तो पिचकारी के जैसा ब्लड निकल सकता है। दूसरा इसमें लक्षण जो होता है वो होता है दर्द। इसमें भी ग्रेड वन से लेके ग्रेड फोर तक के सिवियरिटी जो है वो बढ़ती जाएगी। ग्रेड थ्री और ग्रेड फोर में बहुत ज़्यादा तकलीफ पेशेंट को होती है, वो बैठ भी नहीं पाते। तीसरा लक्षण इसमें दिखता है वो है खुजली। आपके एनल रीजन पे, गुदा के क्षेत्र में ईचिंग होगी, बर्निंग होगी, जलन सी होगी, कभी-कभी गांठ या सूजन के जैसी भी आपको दिखेगा। ये तो हो गए लक्षण। अब सबसे ज़रूरी होता है इसकी ट्रीटमेंट, क्या करना चाहिए, किस तरह से खुद को बचाना चाहिए, और अगर आपको ये तकलीफ है ग्रेड वन, ग्रेड टू, ग्रेड three है तो किस तरह से बिना ऑपरेशन के इस बीमारी से ठीक होना चाहिए। मैं आपको सजेस्ट करता हूँ आप होम्योपैथी की दवाइयाँ लीजिए। मेरे पास काफ़ी ऐसे पेशेंट्स हैं, रोज़ मैं पेशेंट्स देखता हूँ जो बिना ऑपरेशन भी दवाई से ठीक होते हैं। इसके लिए कारण को समझना बहुत ज़रूरी है। मेरे काफ़ी वीडियोज़ इसी चैनल पर है। पाइल्स, फिशर और फिस्टुला में क्या डिफरेंस है, ये भी वीडियो है। क्यों होता है हर चीज़, इसके भी डिटेल में मैंने वीडियोज़ है, आप देखिए ताकि आपको पता चले कि आपको कौन सी बीमारी है और इसे आप जड़ से ख़त्म कर सकें। कुछ इंपॉर्टेंट बचाव की चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। पहला तो है आपको बहुत देर तक टॉयलेट की सीट पर नहीं बैठना है। आपको पानी पर्याप्त मात्रा में पीना है, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। अगर आप बैठने का ही काम करते हैं, सेडेंटरी लाइफ अगर आप जीते हैं, तो आपने पैदल चलना शुरू करना चाहिए, एक्सरसाइज शुरू करना चाहिए। अगर आपका वज़न ज़्यादा है, वेट कम करना चाहिए। आपके खाने में फाइबरस फूड बहुत ज़्यादा होना चाहिए। कौन सा फूड आपने खाना चाहिए, क्या-क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, इसके लिए भी मेरा अलग से वीडियो है, ये वीडियो भी आप ज़रूर देखिए। आपने चाय, कॉफ़ी, मसालेदार चीज़ें, तेल की चीज़ें, तली हुई चीज़ें, इनको एकदम कम करना चाहिए। और एक ज़रूरी बात, अगर आपको लैट्रिन की इच्छा होती है, मलत्याग की इच्छा होती है, तो आप कितना भी बिजी क्यों ना हो, इसके तरफ अनदेखा नहीं करना है। मलत्याग करते वक्त बहुत प्रेशर नहीं लगाना है। बाहर की चीज़ें आपने नहीं खानी चाहिए। पिज़्ज़ा, बर्गर, समोसा, कचौड़ी, इन चीज़ों को बंद करना चाहिए, कम करना चाहिए। अल्कोहल, बीड़ी, सिगारेट, तंबाकू अगर आप सेवन करते हैं तो आपने बंद करना चाहिए। याद रखिए, ये हमारी लाइफस्टाइल से होने वाली बीमारी है और इसीलिए जीवन शैली में बदलाव ये इसके ट्रीटमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। उसकी तरफ ज़रा ध्यान दीजिए, साथ में होम्योपैथी लीजिए, पूरी तरह से स्वस्थ हो जाइए। मेरा व्हाट्सएप नंबर भी मैंने नीचे दिया है, आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। डॉक्टर टोंगसे होमिओपैथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आने वाले अच्छे वीडियोस सबसे पहले आप देख सके। बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद।